प्यारे बच्चों, जैसे कि आपने तजुर्बों में देखा, हमने तीन अलग-अलग तजुर्बे किए जिसमें हमें पता चला कि कुछ चीज़ें जो है पानी पर तैरती है, कुछ चीज़ें पानी में डूब जाती है, कुछ चीज़ें जो है पानी के साथ मिल जाती है तो कुछ चीज़ें नहीं मिलती। बिल्कुल इसी के साथ साथ हमने ये जाना कि जो चीज़ें पानी पर तैरती है उनका जो वज़न होता है वो पानी से कम होता है या पानी से हल्की होती है इसीलिए तैरती है, और जो डूब जाती है वो पानी से वज़नी होती है इसीलिए वो पानी में डूब जाती है। इसी के साथ साथ हमने जाना कि अगर हम पानी में फिटकरी घुमाएं तो इससे पानी के अंदर जो मिट्टी के ज़र्रात होते हैं उन्हें तह में बैठने के लिए मदद मिलती है, और मिट्टी के ज़र्रात को तह में बैठने के अमल को हम तहनशीनी भी कहते हैं। इसी के साथ साथ अगर पानी में कचरा हो, लकड़ी, पत्ते या प्लास्टिक की दूसरी चीज़ें हो, तो अगर हम इसको छलनी की मदद से छान लें तो वो भी साफ हो जाता है। मगर क्या आंख से जो पानी साफ नज़र आता है, जो हमें ऐसा लगता है कि पानी को हम पी सकते हैं, क्या वाकई में वो बेज़रर होता है? बेज़रर यानी ऐसा पानी जिसको पीने के बाद में हमारी सेहत, तबीयत को कोई भी नुकसान नहीं होता, ऐसे पानी को हम बेज़रर पानी कहते हैं। जो पानी हमें आंख से साफ शफाफ नजर आता है, ज़रूरी नहीं कि वो बेज़रर ही हो। इस बात को हमें हमेशा याद रखना चाहिए कि जो बेज़रर पानी होता है इसका कोई भी रंग नहीं होता और ना ही कोई जायका होता है। इसी के साथ साथ में जिस पानी का कोई भी रंग हो या उस पानी का वो पानी जायकेदार हो, तो ऐसे पानी का इस्तेमाल हमने नहीं करना चाहिए। ऐसे पानी को इस्तेमाल करने से हमारी तबीयत खराब हो सकती है। आपके दिमाग में तो सवाल आ रहा ही होगा कि जो पानी साफ और शफाफ नजर आ रहा है वो बेज़रर क्यों नहीं है। इसके पीछे एक खास बात है। कुछ जानदार ऐसे होते हैं जो बहुत ही बारीक होते हैं, बारीक एकदम बारीक होते हैं, जो हमें सादा आंख से नजर नहीं आते। ऐसे जानदार इस पानी में मौजूद होते हैं। हम इन्हें खुर्दबीनी जानदार कहते हैं। खुर्दबीनी जानदार यानी क्या? खुर्द का मानी होता है बहुत ही छोटी जसामत, बारीक, जर्रे से भी बारीक, जो आंख से नजर ना आए। खुर्दबीनी जानदार यानी क्या? बहुत बारीक जसामत वाले जानदार जो सादा आंख से नजर ना आए, ये जानदार जो है पानी में होते हैं, जिसकी वजह से हम बीमार हो सकते हैं। ऐसे जानदारों को देखने के लिए खुर्दबीन यानी उन जानवरों को स्पेशल देखने के लिए खुर्दबीन नाम की जो है मशीन होती है, उससे हम उसको देखते हैं। तो ऐसे जानदारों की मौजूदगी से हमारी तबीयत खराब होती है। अब जो खुर्दबीनी जानदार होते हैं ये दो किस्म के होते हैं, एक फायदेमंद होते हैं, एक नुकसानदा होते हैं। हम जो दही या कड़ी का इस्तेमाल करते हैं इसमें जो होते हैं फायदेमंद खुर्दबीनी जानदार होते हैं जो हमारे जिस्म को फायदा पहुंचाते हैं। और जितनी हमें बीमारियां होती है इन तमाम के जो वायरस हम जिसको बोलते हैं, तो ये जो होती है खुर्दबीनी जानदारों के ज़रिए ही फैलती है। तो ये खुर्दबीनी जानदार कहीं भी हो सकते हैं, हमारे हाथ पर हो सकते हैं, बर्तन में हो सकते हैं, पहाड़ों पे हो सकते हैं, मिट्टी में हो सकते हैं, हवा में हो सकते हैं, पानी में हो सकते हैं। अगर हम ऐसे पानी का इस्तेमाल करेंगे जिसमें खुर्दबीनी जानदार मौजूद हो तो इससे हमारी तबीयत ख़राब हो सकती है। <clears throat> खुर्दबीनी जानदारों से बचने के लिए या ऐसे जिस पानी में खुर्द जिस पानी में खुर्दबीनी जानदार है, इनसे पानी को बचाने के लिए हम उस पानी को उबाल लेते हैं, गर्म कर लेते हैं, <clears throat> जिसकी वजह से इस पानी में मौजूद खुर्दबीनी जानदार ख़त्म हो जाते हैं और वो पानी पीने लायक यानी बेज़रर हो जाता है। फिर हम उसका इस्तेमाल आसानी से कर सकते हैं। और इस दुनिया में बेज़रर पानी के वसाइल जो है ज़रिए बहुत ही कम है, इसलिए हम इंसानों का फ़र्ज़ है कि हम जब भी पानी का इस्तेमाल करें तो जितनी ज़रूरत है ज़रूरत के मुताबिक ही करें, बगैर ज़रूरत के हम पानी को ज़ाया ना करें, बेवजह नल खुला ना छोड़े, बेवजह पानी ना फेंके। अगर पानी एक बार भरा हुआ है तो उसे फेंक के दोबारा भरने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि आप जानते हैं पानी कभी भी बासी नहीं होता, ये हमेशा ताज़ा ही रहता है।